पूरी दुनिया के कलाकार इसे अपने अपने अंदाज में मना रहे हैं। आपको बताते चलें कि आज के दिन ही वर्ष 1962 में फ्रांस में सबसे पहले इस दिन को मनाने की पहल की गई थी। उस समय फ्रांस के मंत्री मौरिस प्लूरिट ने सब के सामने इस दिन को मनाने का प्रस्ताव रखा था। आज ये दुनिया के 110 से भी अधिक देशों में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत विश्व में शांती बरकरार रखने की कामना के साथ की गई थी। आज पूरी दुनिया अशांती के घेरे में हैं ऐसे में इस दिन के पीछ चिपी भावना और भी सार्थक हो जाती है। इस मौके पर जवार कलाकेंटर में शाम साड़े साथ बजे से गजल गायक जाविद हुसैन का विशेश कारिकरम आजद किया जाएगा। इस मौके पर कलाकार भी विबिन सोशल मीडिया पर अपने बधाई संदेश प्रसारित कर रहे हैं। आपको बता दे कलाकारों ने एवन टीवी से भी ऐसे ही संदेश साजा किये हैं। आए देखते हैं उनकी एक जलक। आए देखते हैं। ओ संदेश प्रस की पुहार लाई आखियों में प्यार दाई। संदेश प्रस की पुहार लाई आखियों में दार लाई। आज विश्व संदेश दिवस है। सारे दुनिया के कलाकार आज बहुत शांती पूरवक इसको मनाएंगे और इसकी धूम पूरे संसार मचा जाएगे। मैं वैसे तो नृत्य का कलाकार हूं लेकिन गायनवादन नृत्य तीनों जब मिलते हैं तभी संगीत बनता है। संगीत में इन सब का चोली दामन का साथ है एक साथ। इसलिए ये विधाएं एक दूसरे से जूड़ी हुई हैं। कोई भी एक अगर नहीं है तो वो अधुरा सा लगता है। दुनिया में आज बहुत अशान्ती फैली हुई है लेकिन संगीत हमेशन शान्ती का ही संदेश देता रहा है। और मैं भी आज इस विश्व जंगीत दिवस के अवसर पर सारी दुनिया के कलाकारों को बहुत बहुत बधाई और शुपकामनाई देना चाहता हूं। एवन्टीवी के माध्यम से टोरंटो मिजिकल ग्रूप के वर्च्वल प्लाटफॉर्म के माध्यम से कलांकुर और टीमजी के कलाकारों को एक ग्लोबल प्लाटफॉर्म जो मिला है उसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहती हूं। TMG के फाउंडर राजीर सूजी का अनिल जैन जी का कलांकुर से और A1 TV का और बस यही दोस्ती बनी रहे ऐसी काम ना करती हूं कि हम इसी तरह से प्रेम और सद्भावना का प्रचार प्रसार करते रहें संगीत के माध्यम से दिलों को जोडते रहें दूरिया कम करते रहें और इसी तरह से हमारे ये म्यूजिकल जर्णी चाहते हैं